पद, पतिष्ठा, सूख, समरुद्धी, इन सबसे दूर, वैसाहिँ जैसा आपने मुझे यहां बेजा था, मोदी, मौज नहीं, मीशन के लिए पैदा हुआ है, जे-म-म कॉंग्रेस के नेताओं ने, ब्रस्टा चार से, अपार दन संपदा खड़ी किये हैं, मेरे पाथ अपनी साइकल भी नहीं है, न मेरा घर है, साथियों, संपत्ति हो, राजनीति हो, सब कोच, यह अपने अपने बच्चों के लिए अरजित कर रहे हैं, यह उनके लिए फिरासत में, धेर सारी काली कमाई छोड़ कर जाएंगे, लेकिन मोदी को किसके लिए छोड़ना है भई, आगे कुछ रखा ही नहीं है, पीछे भी कुछ रखा ही नहीं है, मेरे वारिस तो आप सभी है, आपके बच्चे, आपके नाती पोते, यही मेरे वारिस है, मेरी इच्छा है, मैं विरासत में, आपको, आपके बच्चों को, विख्षीद भारत दे करके ही जाओं, ताकि आपको कभी मुसीबत भरी जिन्दगी जीने की नौबत ना आए, मा को भूख मिटाते नहीं देखा, जिसने अपनी बिमारी को छिपाते नहीं देखा, सौचाले के अभाव में, पीडा और अप्मान सहती मा को नहीं देखा, वो, मोदी के इन आसुओं का, मर्मन नहीं समझेगा, लेकिन भाई और भेनों, ये कॉंग्रेस के साज़ेदे, मोदी के आसुओं में, अपनी खुशी ढून रहे हैं, कहते हैं, मोदी के आसुओं अच्छे लगते हैं, ये निराश, हताश लोग, अब इतने कुंठित हो गए हैं, एक कहावत है, जाके, जाके, पावन फटे बिवाई, जाके पावन फटे बिवाई, सो क्या जाने पीर पराई, कॉंग्रेस के साहजादे की हालत बही है, वो तो गर्व से कहते हैं, कि उनके घर में कई प्रधान मंत्री थे, खुद चांदी के चम्मच से खाते रहे, गरीब की दलीत आधिवासी की जोपड़ी में फोटों खिंचवाते रहे, लेकिन गरीब के लिए कुछ नहीं किया,